जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें, वन लाइनर एक क्वेश्चन यहाँ पर तो बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना हो, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन, किस नाटककार ने अपने नाटकों के लिए रंगमंच को अनिवार्य नहीं माना? देखिए, रंगमंच को अनिवार्य नहीं माना है तो किसने नहीं माना है? जयशंकर प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, किस पुस्तक का पंद्रह भारतीय भाषाओं और चालीस जो है विदेशी भाषाओं में अनुवाद किया जा चुका है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वह कौन सी पुस्तक है? आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो आपका सही आंसर है पंचतंत्र। देखिए, जो पंचतंत्र है इसका पंद्रह भारतीय भाषाओं में इसका जो है अनुवाद और चालीस विदेशी भाषाओं में इसका अनुवाद किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है? देखिए, किस भाषा को द्रविड़ परिवार की सभी भाषाओं की जननी कहा जाता है? तो जो जननी कहा जाता है वह तमिल को कहा जाता है। किसको? तमिल आपका सही आंसर है। किस भाषा को भारतीय आर्य भाषाओं की जननी, भारतीय आर्य संस्कृति का आधार, देव भाषा आदि नामों से जाना जाता है? तो एक जो है किसको जाना जाता है? तो संस्कृत आपका यहाँ पर सही आंसर है। संस्कृत को जाना जाता है भारतीय आर्य भाषाओं की जननी, भारतीय आर्य संस्कृति का आधार, देव भाषा। किसको? संस्कृत भाषा को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, रामचरितमानस के बाद किस रचना की सर्वाधिक टीकाएं लिखी गई हैं? वह रचना कौन सी है? वह रचना बताना है आपके लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पाँच का जो सही आंसर होगा वह क्या होगा? क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर ये बताना है। तो आपका सही आंसर है बिहारी सतसई। बिहारी सतसई आपका सही आंसर है। बिहारी सतसई जिन्होंने बताया उनका राइट आंसर है। कुटज की रचयिता कौन है? कुटज, कुटज की रचयिता यहाँ पर बताना है। आपके चार विकल्प दिए गए हैं। कुटज की रचयिता कौन है? तो क्वेश्चन नंबर छः का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या है? यहाँ पर विकल्प नहीं दिए गए हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर, हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, केरल राज्य की राजकीय भाषा क्या है? तो देखिए, राजकीय भाषा पूछा है केरल की, केरल की राजकीय भाषा जो है वह कौन सी है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह क्या है? वह है मलयालम। मलयालम आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी भाषा ऑस्ट्रिक समूह से संबंधित है? तो ऑस्ट्रिक समूह से जो संबंधित भाषा है वह है खासी। कौन सी है? खासी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, खासी राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, खड़ी बोली के सर्वप्रथम लोकप्रिय कवि कौन माने जाते हैं?
खड़ी बोली के सर्वप्रथम लोकप्रिय कवि कौन माने जाते हैं? तो अयोध्या से उपाध्याय आपका सही आंसर होगा। अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस क्या पूछा गया है? खड़ी बोली का अरबी फारसी में रूप है, क्या है? तो खड़ी बोली का अरबी फारसी में रूप क्या है, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है उर्दू भाषा। उर्दू भाषा आपका यहाँ पर सही आंसर है। उर्दू भाषा राइट आंसर है, बिल्कुल सही, उर्दू भाषा राइट आंसर आपका। अगला क्वेश्चन, गंगा छवि वर्णन कविता के रचनाकार कौन है? गंगा छवि वर्णन कविता के रचनाकार इसके बताना है, रचनाकार कौन है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि ने किया है? तो ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि गागर में सागर भरने का जो काम किया है, कार्य किया है, ये कौन से कवि ने किया है? तो बिहारी। बिहारी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिहारी आपका राइट आंसर। इन्होंने गागर में सागर भरने का कार्य किया है। अगला क्वेश्चन है, गोदान किसकी कृति है? देखिए जो गोदान है ये किसकी कृति है? तो आपका सही आंसर है प्रेमचंद। प्रेमचंद आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, घनिष्ठ की शुद्ध उत्तरावस्था क्या है? तो क्वेश्चन नंबर चौदह है, घनिष्ठ की शुद्ध उत्तरावस्था क्या है? तो आपका सही आंसर है घनिष्ठतर। क्या है? घनिष्ठतर आपका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, घनिष्ठतर आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या है, चंदबरदाई किसके दरबारी कवि थे? ये दरबारी कवि थे तो किसके दरबारी कवि थे ये आपके लिए बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है आपसे, और आपका राइट आंसर है पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि थे चंदबरदाई। अगला क्वेश्चन है, चंदन विष व्याप्त नहीं लिपटे रहत भुजंग, इस प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर सोलह, इस पंक्ति के रचयिता बताना है, चंदन विष व्याप्त नहीं लिपटे रहत भुजंग, तो इस पंक्ति के रचयिता है रहीम। कौन है? रहीम आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, रहीम जिन्होंने बताया उनका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, चरणदास चोर किसकी नाट्यकृति है? क्वेश्चन नंबर सत्रह, चरणदास चोर किसकी नाट्यकृति है? राइट आंसर है हबीब तनवीर। हबीब तनवीर आपका यहाँ पर सही आंसर है, हबीब तनवीर राइट आंसर है। चांद का मोहटेड़ा काव्य के रचयिता कौन है? चांद का मोहटेड़ा काव्य है ये, और इसके जो रचयिता हैं वह हैं, कौन है इसके रचयिता? गजानन माधव मुक्तिबोध। गजानन माधव मुक्तिबोध आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, चारु शब्द की शुद्ध भावात्मक संज्ञा क्या है? ये आपका चारु शब्द है और इसकी शुद्ध भावात्मक संज्ञा क्या है? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस और उन्नीस का जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर चारुता। चारुता आपका यहाँ पर सही आंसर है, चारुता जिन्होंने बताया उनका राइट आंसर यहाँ पर है।
चिंतामणि के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर बीस से अपना महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, चिंतामणि के रचयिता कौन है? तो ये आपके यहाँ पर चार विकल्प भी दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है और बीस का सही आंसर आपका यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल राइट आंसर है, बिल्कुल सही, रामचंद्र शुक्ल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर चीनी तिब्बती भाषा समूह की भाषाओं को के बोलने वालों को क्या कहा जाता है? तो चीनी तिब्बती भाषा समूह की भाषाओं को बोलने वालों को क्या कहा जाता है, ये आपके लिए बताना है। तो आपका सही आंसर है निषाद। क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है निषाद, आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, छायावाद के प्रवर्तक का नाम क्या है? ये क्वेश्चन आपका कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। छायावाद के प्रवर्तक का नाम क्या है? तो जयशंकर प्रसाद, सभी के लिए पता होगा, जयशंकर प्रसाद आपका राइट आंसर है। जन्मेजय का नाग यज्ञ किसकी कृति है? जन्मेजय का नाग यज्ञ ये जो कृति है किसकी कृति है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तेईस का सही आंसर है वह क्या है आपका राइट आंसर? तो जयशंकर प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर है। जयशंकर प्रसाद जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देवनागरी लिपि को राष्ट्रीय लिपि के रूप में कब स्वीकार किया गया था? क्वेश्चन नंबर चौबीस है, देवनागरी लिपि को राष्ट्रीय लिपि के रूप में कब स्वीकार किया गया था? तो चौबीस का सही आंसर है आपका चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। उन्नीस सौ उनचास को देवनागरी लिपि को राष्ट्रीय लिपि के रूप में स्वीकार किया गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, किस ये जो पंक्ति के रचयिता कौन है? महत्वपूर्ण पंक्ति पूछा गया है क्वेश्चन नंबर पच्चीस में, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, तो ये जो पंक्ति के रचयिता हैं वह हैं तुलसीदास जी। कौन है? तुलसीदास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जो जन शासन भाषियो सो मई कहियो सारू, सो पालई सही भाऊ करी सो तरी पाऊ पारू। इस दोहे के रचयिता रचनाकार के नाम बताना है तो देवसेन जी इसके रचयिता हैं, इस दोहे के रचनाकार हैं। अगला क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए प्रदान किया जाता है? ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य के लिए दिया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का सही आंसर है ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है आपका साहित्य के क्षेत्र में। साहित्य आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। ज्ञानमार्गी शाखा के कवियों को किस नाम से पुकारा जाता है? तो जो ज्ञानमार्गी शाखा के कवि होते हैं इनको पुकारा, पुकारा जाता है किस नाम से? संत कवि के नाम से। अगला क्वेश्चन है, झरना ये जो काव्य संग्रह है और इसके रचयिता कौन है? तो झरना ये काव्य संग्रह है, इसके रचयिता हैं कौन? आपका राइट आंसर है जयशंकर प्रसाद, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, डोगरी भाषा मुख्य रूप से कहाँ बोली जाती है? डोगरी जो भाषा है, डोंगरी बोलते हैं, डोंगरी, और यह मुख्य रूप से कहाँ बोली जाती है ये आपके लिए बताना है। तो आपका राइट आंसर है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। जम्मू कश्मीर जिन्होंने बताया डोंगरी भाषा जो है ये आपकी मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित हो, इसे के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर इकतीस का राइट आंसर बताना है। इकतीस का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित हो, इसके जो ए, मतलब रचयिता हैं वह कबीर दास जी हैं। कौन है? कबीर दास जी हैं आपके यहाँ पर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर बत्तीस का सही आंसर बताना है। तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, इसके जो रचयिता हैं वह हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला क्वेश्चन है क्या है? तरुवर फल नहीं खाते हैं सरवर पीहे न पान, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर तैतीस से महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा है। तरुवर फल नहीं खाते हैं सरवर पीहे न पान, तो इस पंक्ति के जो रचयिता हैं वह हैं आपके रहीम जी, रहीम दास आप, रहीम जी आपका यहाँ पर राइट आंसर बिल्कुल सही। तितली किसकी रचना है? तितली महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा है, सरल क्वेश्चन पूछा है, तितली किसकी रचना है? तो आपका सही आंसर यहाँ पर है जयशंकर प्रसाद, आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है, तुलसीदास का वह ग्रंथ कौन सा है जिसमें ज्योतिष का वर्णन किया गया है? ज्योतिष का वर्णन किया गया है तो तुलसीदास जी का वह ग्रंथ कौन सा है? रामाज्ञा प्रश्नावली। रामाज्ञा प्रश्नावली राइट आंसर है। तोड़ती पत्थर ये कविता है, इसके कवि कौन है? तोड़ती पत्थर कविता के कवि कौन है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगला क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या पूछा गया है? यथा तोड़ती पत्थर कैसी कविता है? तोड़ती पत्थर जो कविता है कैसी है? तो आपका सही आंसर यथार्थवादी, अथा यथार्थवादी होगा आपका सही आंसर, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? त्यागपत्र उपन्यास किसकी रचना है? त्यागपत्र उपन्यास ये जो रचना है, त्यागपत्र क्या है? उपन्यास है, और किसकी ये रचना है ये आपके लिए बताना है। तो अड़तीस का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर नहीं दिए गए हैं विकल्प, तो जैनेन्द्र कुमार आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। वन लाइनर क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? दरवाजे से चंडाल गली की तरफ नजर दौड़ाने पर एक अद्भुत दृश्य दिखाई देता था, इस पंक्ति के रचनाकार कौन है? इस पंक्ति के रचनाकार आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो इस पंक्ति के रचनाकार जो हैं वह हैं राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही, राहुल सांकृत्यायन है आपका राइट आंसर। रामचरितमानस में प्रधान रस के रूप में किस रस को मान्यता मिली है? तो जो ये मान्यता मिली है रामचरितमानस में वह किस रस को मिली है? भक्ति रस। भक्ति रस आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या पूछा गया है? देखिए, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही, इस पंक्ति के रचयिता का नाम बताइए। क्वेश्चन नंबर है आपका इकतालीस, क्या है? दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं रही। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, इसके रचयिता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर बयालीस पूछा गया है, यहाँ पर क्या पूछा गया है? देखिए, देखन जो पाऊं तो पठाऊं, जमलो का हाथ दूजो न लगाऊं, बर करो एक कर को। ये जो पंक्ति है किस कवि द्वारा सृजित ये पंक्ति है, ये आपके लिए बताना है किस कवि द्वारा सृजित है। तो देखन जो पाऊं तो उठाऊं, देखन जो पाऊं तो पठाऊं, जमलोक हाथ न दूजो लगाऊं, बार करो एक कर को, ये पंक्ति किस कवि की है? नाभादास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, देवताओं की लिपि किसे कहा जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, राइट आंसर है आपका यहाँ पर देवताओं की लिपि कहा जाता है देवनागरी लिपि। देवनागरी लिपि आपका सही आंसर है। देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? तो देवनागरी लिपि का जो विकास हुआ है वह ब्राह्मी लिपि से इसका विकास हुआ है। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए, जब जब होए धर्म की हानि, बड़े असुर अधम अभिमानी, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है और पैंतालीस का सही आंसर है तुलसीदास जी इस पंक्ति के रचयिता हैं। देश में एकमात्र किस राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? तो देश में एकमात्र वह राज्य है अपने भारत देश में जिसकी राजभाषा अंग्रेजी है, तो आपका राइट आंसर है नागालैंड। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? दोहा कोश के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, सैंतालीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर सरहपा आपका राइट आंसर होगा। द्रविड़ भाषाओं में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा क्या है? तो द्रविड़ भाषाओं में सर्वाधिक जो बोली जाने वाली भाषा है, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का सही आंसर होगा आपका तेलुगु। तेलुगु आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर हुआ है? ये आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कई बार ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में पूछा गया है और आपका सही आंसर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। ध्रुव स्वामिनी के रचयिता कौन है? ध्रुव स्वामिनी सबसे पहले आपके लिए याद रखना है, नाटक है एक, और इसके जो रचयिता हैं वह हैं कौन है इसके रचयिता? तो आपका राइट आंसर है जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद आपका सही आंसर है। यहाँ पर अपने बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वन लाइनर। तो आज की वीडियो में यहाँ पर अपन ने 50 क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर लिए हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की और वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं वन लाइनर क्वेश्चन के, तो कमेंट में आंसर जरूर बताएं, लिखें कि इसी प्रकार की और बहुत सारे वीडियो लाएं, तो हम इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आपके लिए जरूर लाएंगे। तो वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।